रस के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा यहाँ से अब की जाएगी। अब यहाँ से रस निरूपण जो है वो प्रारंभ होता है और कहते हैं यहाँ से सबसे पहले कि तत्र रसान एव, तो सबसे पहले अब जब हमें जो रसों को ही अच्छी तरीके से बताएंगे उन्हीं का ही विस्तृत विवेचन करते हैं। तावत आदौ अभिवा अभिव्याख्यास्यामः, सबसे पहले सबसे आदि में जो है हम रसों का ही जो है वर्णन यहाँ पर करेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्यों, क्योंकि नहीं रसादृते कश्चिद अर्थः प्रवर्तते, रसों के बिना कोई भी अर्थ जो है वो प्रवर्तित नहीं होता है, इसीलिए जो है हम रसों की ही व्याख्या सबसे पहले करेंगे, क्योंकि रस के बिना अन्य नाट्यांग रूप अर्थ की प्रवृत्ति जो होती है वो नहीं होती है। इसलिए सबसे पहले जो है हम रसों के बारे में ही बताएंगे। और रसों के सूत्र को यहाँ पर उपस्थापित कर दिया। उन्होंने कहा कि तत्र विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद ras nishpatti ही, कि वहाँ पर उस नाट्य में विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी संयोगात, इन तीनों भावों के संयोग से, ठीक है, रस की निष्पत्ति होती है। और इसी निष्पत्ति पर जो है अनेक अलग अलग आचार्यों के अलग अलग वाद हैं और इसीलिए एक जो है रस सूत्र के ऊपर बहुत एक जो है विस्तृत व्याख्यान हमें अनेक जगह मिलता है, जिसको रस सूत्र विमर्श आदि नाम से कहा गया है, जिसमें कि अभिनव भारती में जो है अभिनव गुप्त ने बहुत अच्छी तरह से उसको प्रस्तुत किया है। तो इस रस सूत्र में जो निष्पत्ति शब्द आया है, इस निष्पत्ति शब्द के अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग अर्थ निकाले हैं। सबसे पहले भट्टलोल्लट आते हैं और वो कहते हैं कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति का मतलब, इस निष्पत्ति से अर्थ यहाँ पर उत्पत्ति से है, इसलिए उनका सिद्धांत जो है वो उत्पत्तिवाद का सिद्धांत माना जाता है। भट्टलोल्लट कहते हैं कि निष्पत्ति शब्द से अर्थ यहाँ पर उत्पत्ति है, ठीक है। उसके बाद आते हैं शंकुक, और शंकुक कहते हैं कि नहीं, इस विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की अनुमिति होती है, ठीक है। निष्पत्ति का मतलब यहाँ पर अनुमिति से है। शंकुक का यह वाद जो है वो अनुमितिवाद के नाम से जाना जाता है। इनका क्रम भी याद रखेंगे। सबसे पहले भट्टलोल्लट, उनका उत्पत्तिवाद, फिर शंकुक, उनका अनुमितिवाद, और अब आते हैं भट्टनायक, जो कहते हैं कि नहीं, अनुमिति भी नहीं होती, उत्पत्ति भी नहीं होती, ये तो भुक्ति होती है, और इसीलिए इनका जो वाद है वह भुक्तिवाद के नाम से जाना जाता है कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से जो है रस की भुक्ति होती है, ठीक है। और इन तीनों वादों का खंडन करके फिर लास्ट में अभिनव गुप्त जो हैं वो जो है एक नई वाद की स्थापना करते हैं। वो कहते हैं कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की जो है अभिव्यक्ति होती है, ठीक है। इस निष्पत्ति के शब्द का मतलब यहाँ पर अभिव्यक्ति से है, रस अभिव्यक्त हो जाता है।
ठीक है, और यही बात जो है वो अभी तक प्रचलित है और इस, इसको ही सबसे ज़्यादा सराहना मिली, इसी को सभी विद्वानों ने स्वीकार भी किया। ठीक है, तो उन सभी इन वादों के बारे में हमने जाना। अब आगे भरत कहते हैं, पूर्व पक्ष के रूप में स्थापित करते हैं कि को दृष्टांत है। ठीक है, कि क्या दृष्टांत है कि रस नाम की कोई चीज़ है, कोई दृष्टांत है क्या, को दृष्टांत है? तो कहते हैं हाँ दृष्टांत है। क्या दृष्टांत है? ठीक है, तो पहला दृष्टांत उन्होंने कहा कि नाना व्यंजन औषधि द्रव्य संयोगाद रस निष्पत्ति ही, यथा ही, जैसे अनेक प्रकार के व्यंजनों और औषधि माने जो मसाले आदि हैं, तो उन व्यंजनों को और औषधि रूपी द्रव्यों के संयोग से जैसे रस की उत्पत्ति होती है, रस माने षड्रस जो हैं, मधुराम्ल लवण कटु तिक्त कसाय, इन छह भोजन भोज्य रसों की जो है उत्पत्ति होती है, उसी प्रकार से तथा नाना भावोपगमाद रस निष्पत्ति, उसी प्रकार नाना प्रकार के भावों से, व्यभिचारी भाव से, ठीक है, सात्विक भाव से, संचारी भाव से, ठीक है, इनसे जो है रस की उत्पत्ति होती है। तो जैसे कि मसालों को और व्यंजन सब्जी आदि को मिलाने से जिस प्रकार मधुर अम्ल लवण कटु कसाय तिक्त आदि षड रसों की उत्पत्ति होती है, उसी प्रकार आ, कई चीज़ों को मतलब भावों को मिला देने से, ठीक है, अभिनय को मिलाने से जो है वह इन आठ रसों की उत्पत्ति होती है। ठीक है, इसी को और विस्तृत रूप से बताते हैं कि यथा ही गुणादिभिर, गुण आदि से जो है रस की उत्पत्ति होती है, द्रव्यर व्यंजन और औषधिभिश्च, गुणादिभिर्द्रव्यई, ठीक है, और व्यंजनेर औषधिभिश्च, व्यंजन माने सब्जी आदि में, औषधि माने जो हल्दी जीरे आदि औषधियाँ हम मिला देते हैं उनसे षाड्वादयो रसा निर्वर्त्यन्ते, जो छह रस हैं उनकी उत्पत्ति होती है। मधुर माने मीठा, कड़वा, खट्टा, इस तरह से अन्य जो रस उत्पन्न होते हैं इन चीज़ों को मिलाने से, तथा ही नाना भावोपगता, अनेक प्रकार के भावों में परिणत जो स्थायी भाव हैं, ठीक है, रतिहास जो हमने अभी स्थायी भाव पढ़े थे उन उन स्थायी भावों से जो है रसत्वम आपनुवंती, रसत्व प्राप्त होता है, रस का उपभोग करते हैं। ठीक है, चलिए तो फिर से एक प्रश्न को उन्होंने पूर्व पक्ष के रूप में स्थापित किया कि अत्राह रस इसी इति कः पदार्थ है, कि यह रस नाम का पदार्थ क्या है। तो उत्तर में उन्होंने कहा उच्यते आस्वाद्यत्वात्, भाई जिसका आस्वाद लिया, जिसका स्वाद लिया जाता है वही जो है रस है। ठीक है, तो कथमात् आस्वाद्यते रस, इस रस का आस्वाद कैसे लिया जाता है? तो फिर से वही जवाब उन्होंने दिया कि यथा ही नाना व्यंजन संस्कृतम अन्नम भुंजान रसान आस्वादयन्ति सुमनसः पुरुषः।
जिस प्रकार नाना व्यंजन, अनेक प्रकार के व्यंजनों को संस्कृतम अन्नम, जो कि अच्छी प्रकार से शुद्धता से जो निर्मित हैं, तो अच्छी प्रकार से शुद्धता से निर्मित अनेक प्रकार के व्यंजनों को अन्नम भुंजानम माने खाते हुए रसान आस्वादयन्ति, रसों को आस्वादित करता है कौन? सुमनसः सहृदय पुरुष, भोजन को प्रिय मानने वाला व्यक्ति अनेक प्रकार के भोजनों को, अनेक अच्छी प्रकार से शुद्धता से निर्मित भोजन को खाते हुए अनेक प्रकार के रसों को, स्वाद को जो है आस्वादित करता है और हर्षादीश चाधिगच्छन्ति, और खुशी को प्राप्त होता है, खुश होता है, हर्ष आदि प्रसन्नता को प्राप्त होता है। उसी प्रकार तथा, ठीक है, जो सुमनसः प्रेक्षकाः, सहृदय लोग हैं और प्रेक्षक लोग हैं, दर्शकगण हैं, वो भी जो हैं नाना भावाभिनय व्यंजितान, अनेक प्रकार के भाव और अभिनयों से अभिव्यंजित जो वाणी के, ठीक है, और अंग के द्वारा, अभिनय के द्वारा और सात्विक भाव, जो जो भाव छिपते नहीं हैं, ठीक है, सात्विक भाव मतलब डर लगी तो पसीना आ जाना, चेहरे का रंग उड़ जाना, ये सात्विक भाव हैं, ठीक है। इन अंगों को, इन भावों को, इन स्थायी भावों का आस्वादन करता है। जब सुमनसः प्रेक्षक जो सहृदय और सहृदय दर्शक जो है, जब अनेक प्रकारों के भावों से और वाणी से और अंगों से और सात्विक भावों से अभिव्यंजित जो स्थायी भाव हैं, इनका आस्वादन करता है और खुशी को प्राप्त होता है वह भी उसी प्रकार। किस प्रकार? जैसे कि वह जो भोजन को प्रिय मानने वाला व्यक्ति था, वह अनेक प्रकार के शुद्धता से बने हुए भोजन को खाकर रसों को आस्वादित करके जो है हर्ष को प्राप्त होता है, ठीक है। इसीलिए जो है ना तस्मान नाट्य रसा, इसी इसीलिए जो है नाट्य रसाह इति अभिव्याख्याता, नाटक में जो है इन आस्वादित किए जाने वाली चीज़ों को रस कहा गया है, ठीक है। चलिए, और इसी से संबंधित इन्हीं चीज़ों को बताते हुए कह रहे हैं कि यहाँ पर दो श्लोक हैं परंपरा से प्राप्त, कौन से हैं वो कि कह रहे हैं यथा बहुद्रव्ययुतैर व्यंजनैर बहुभिर्युतम, कि जिस प्रकार से बहुद्रव्ययुतैर व्यंजनैर बहुभिर्युतम आस्वादयन्ति भुंजाना भक्तम भक्तविदो जना, ठीक है, कि जिस प्रकार भक्त भुक्त विदो मतलब भोजन के रसवेत्ता जो लोग हैं, भक्तम भोजन के रसवेत्ता जो जनाह जो लोग हैं, वो क्या करते हैं, बहुद्रव्ययुतैर व्यंजनैर बहुभिर्युतम, ठीक है, अनेक पदार्थों से युक्त जो है व्यंजनों का जो है आस्वादयन्ति आस्वादन करते हैं। उसी प्रकार बुधाह जो विद्वान व्यक्ति हैं, जो सहृदय व्यक्ति है, वह भी क्या करता है, आस्वादयन्ति माने आस्वादित आस्वादन करता है किसका, भावाभिनय संबद्धान स्थायी भावान, भाव से, भावों से और अभिनयों से संबद्ध जो स्थायी भाव हैं उनका आस्वादन करता है। उसी प्रकार से वह बुध वह सहृदय, ठीक है, मनसा माने मन के द्वारा, इसीलिए जो है तस्मान नाट्य रसा स्मृता, इसीलिए नाटक में इन आस्वादन किए जाने वाले जो तत्व हैं इनको रसाः स्मृता रस जो है कहा जाता है। ठीक है, तो दोनों प्रकार से बता दिया। अब जो है यहाँ पर पूर्व पक्ष के रूप में एक प्रश्न रखा गया है, रसों और भावों के संबंध की बात हो रही है और पूर्व पक्ष के रूप में यह प्रश्न रखा गया कि किम रसेभ्यो भावानाम अभिनिवृत्तिरुताहो भावेभ्यो रसानामिति, कि किम रसेभ्यो भावानाम अभिनिवृत्ति, कि क्या रसों से भावों की उत्पत्ति होती है या फिर भावों से रसों की उत्पत्ति होती है। मतलब रस से भाव उत्पन्न होते हैं या भाव से रस उत्पन्न होते हैं। तो उनमें से कुछ आचार्यों का मत है, केशांचिन मतम, कुछ आचार्यों का यह मत है कि जो है दोनों जो हैं रस और भाव परस्पर संबंधात, परस्पर संबंधित होकर उत्पन्न होते हैं, येषाम अभिनिवृत्तिरिति, कि परस्पर सम, पारस्परिक संबंध के द्वारा जो है दोनों जो हैं उत्पन्न होते हैं। अब यहाँ पर भरत मुनि कहते हैं कि तन्न, ऐसा उनका जो मानना है वो ठीक नहीं है। क्यों? क्यों कस्मात्, क्यों? क्योंकि दृश्यते ही भावेभ्यो रसानाम अभिनिवृत्तिर, क्योंकि यह देखा जाता है कि भावों से रसों की उत्पत्ति होती है। ठीक है, भावों से रसों की उत्पत्ति होती हुई देखी गई है, न तो रसेभ्यो भावानाम अभिनिवृत्तिरिति, न कि रस से भावों की उत्पत्ति, मतलब रस भाव से रसों की उत्पत्ति देखी गई है, जबकि रस से भाव की उत्पत्ति जो है वो नहीं देखी गई है। ठीक है, इसलिए जो है जो आप कहते हैं परस्पर संबंध से जो दोनों उत्पन्न होते हैं रस और भाव, ये आपका कहना जो है वो गलत है। तो असल में जो असल में जो तो है क्या फैक्ट क्या है कि भावों से जो है रस की उत्पत्ति होती है। और इस विषय में श्लोक भी यहाँ पर वो रखते हैं कि नानाभिनय संबद्धान भावयन्ति रसानिमान यस्मात् तस्मादमी भावा विज्ञेया नाट्ययोक्तृभिः, कि नाट्य योक्तृभिः माने नाट्य योक्ता जो हैं, नाटक बनाने वाले जो हैं, नाट्यकार जो हैं, इनके द्वारा भावा विज्ञेया, ठीक है, तस्मात् भावा विज्ञा, उनको भाव के रूप में जाना गया है। तो अनेक प्रकार के जो है अभिनयों से संबद्ध होकर अनेक रसों को जो है वो भावयंती, भावित करते हैं, उनकी मूल स्थिति को धारण करते हैं। ठीक है, यस्मात् माने जिन तत्वों से, ठीक है, नाना अभिनय से संबद्ध होकर जो है ये भाव जो है रसानिमान रस आदि को जो है अनेक रसों को भावित करते हैं, उनकी मूल स्थिति को धारण करते हैं, इसलिए तस्मात्, इसलिए जो है इनको नाट्ययोक्तृभिः, नाट्ययोक्ताओं के द्वारा जो है भाव कहा गया है।
ठीक है, और फिर से वही जो है उदाहरण, अपना फेमस उदाहरण दे रहे हैं कि नाना द्रव्यर बहुभिर्व्यंजनम भाव्यते यथा, कि जिस प्रकार से अनेक प्रकार के द्रव्यों से अनेक प्रकार के व्यंजन जो हैं भाव्यते माने भावित किए जाते हैं, बनाए जाते हैं, निर्मित किए जाते हैं, आस्वादित किए जाते हैं। ठीक है, अनेक प्रकार की सामग्री से जो है व्यंजनों का निर्माण या आस्वादन किया जाता है जिस प्रकार, वैसे ही, ठीक है, वैसे ही एवं भावा भावयन्ति, उसी प्रकार जो भाव हैं वो भी विभिन्न अभिनयों के द्वारा, रसाना रसान अभिनय सह, अभिनयों के द्वारा विभिन्न अभिनयों के साथ जो है रसान भावयन्ति, रसों को भावित करते हैं, रसों को उत्पन्न करते हैं। तो इसका मतलब भाव से जो है रसों की उत्पत्ति होती है, रस से भावों की उत्पत्ति नहीं होती। ठीक है, और आगे फिर कह रहे हैं कि न भावहीनोस्ति रसो, कि जो भाव जो होता है वह कभी भी जो है, जो रस जो होता है वह कभी भी <clears throat> अब आगे कह रहे हैं कि न भावहीनोस्ति रसो, कि रस जो होगा वो कभी भी भावहीन नहीं होता। और न भावो रस वर्जित है, न ही जो है भाव कभी रस के बिना होगा। मतलब दोनों ही यहाँ पर सापेक्ष यहाँ पर उनको बता दिया कि कभी भी ऐसा नहीं होगा कि रस भावहीन होगा या जो भाव होगा वो रसहीन होगा, ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि परस्पर कृता सिद्धि ही, क्योंकि इनके पारस्परिक संबंध के सहारे ही जो होती है, तयो हो तयो हो परस्पर कृता सिद्धि ही, इन दोनों के पारस्परिक जो है संबंध के सहारे ही अभिनय में जो है होती है सिद्धि दिखाई देती है। अभिनये सिद्धि ही भवेत, अभिनय में जो है सिद्धि दिखाई देती है। पारस्परिक संबंध के सहारे ही जो है अभिनय जो है वो सिद्ध होता है। किसके? रस और भाव के। ठीक है, और उदाहरणों से इसको पुष्ट करते हैं, और भी उदाहरणों से इसको जो है पुष्ट करते हैं कि व्यंजन औषधि संयोगो यथान्नम स्वादुताम नयेत। ठीक है, अनेक प्रकार के व्यंजनों और अनेक प्रकार की औषधियों से, ठीक है, हल्दी मसाले आदि के मिश्रण से, ठीक है, जिस प्रकार अन्न जो है वह स्वादुताम नयेत, स्वादुता को प्राप्त होता है, उसमें स्वाद उत्पन्न होता है, एवं भावा रसाश्चैव, उसी प्रकार जो है भाव और रस जो हैं, उसी प्रकार भाव और रस जो हैं भावयन्ति परस्परम, परस्पर एक दूसरे को भावित करते हैं, परस्पर एक दूसरे को जो है वो आह्लाद के साधन बनते हैं, एक दूसरे के मनोरंजन के आह्लाद के साधन बनते हैं। तो जिस प्रकार औषधि और व्यंजन का सहयोग संयोग जो है वह अन्न को स्वादयुक्त बना देता है, उसी प्रकार भाव और रसों का संयोग जो है वो नाटक को जो है वो भावयुक्त बना देता है, मनोरंजक बना देता है, आह्लादयुक्त बना देता है। ठीक है, और इसको पुष्ट करते हैं कि यथा बीजाद भवेद वृक्षो, कि जिस प्रकार बीज से वृक्ष उत्पन्न होता है, वृक्ष से पुष्प उत्पन्न होते हैं, फिर फल उत्पन्न होता है। जिस प्रकार बीज से वृक्ष, वृक्ष से पुष्प और फल आदि उत्पन्न होते हैं, उसी प्रकार मूल में बीज रूप में क्या है, तथा मूलम रसाः, मूल में जो है बीज रूप में जो है रस है, और सर्वे तेभ्यो भावा व्यवस्थिताः, और उसी रस से जो है सभी प्रकार के भाव जो हैं वो उनकी अवस्थिति है। ठीक है, वैसे ही रस जो है वो मूल है और उसी पर भावों की जो है अवस्थिति है, वो आश्रित है रस की। ठीक है, रस जो है बीज है और वृक्ष और फूल और पत्ते, ये पुष्प, ये सब कुछ क्या है, ये भाव है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर अभी तो मूल वृक्ष, मूल रूप में बीज रूप में जो है रस को मान रहे हैं, लेकिन यहीं पर अभी आगे यहाँ पर इन्होंने एक बार फिर कहा था कि जो है जो रस है वो भाव से उत्पन्न होता है, कि दृश्यते ही भावेभ्यो रसानाम अभिनिवृत्तिर। ठीक है, तो यहाँ पर फिर परस्पर जो विरुद्ध बातें सी लग रही हैं कि यहाँ कह रहे हैं कि जो भाव है उनसे रसों की उत्पत्ति देखी गई है, और यहाँ पर फिर से कह रहे हैं, और यहाँ पर फिर उन्होंने कह दिया कि जो रस है वो तो बीज है और उसी से सभी भाव उस पर आश्रित हैं। तो यहाँ पर कहने का आशय यही है कि यद्यपि जो है वो भावों से रस की उत्पत्ति होती है, लेकिन फिर भी रस जो है वो बीज रूप में स्थित है और उसी से जो उसी पर जो है सभी भाव जो हैं वो टिके हुए हैं। क्योंकि वृक्ष रहेगा, क्योंकि बीज रहेगा तो ही सारी चीज़ें रहेंगी। ठीक है, यद्यपि जो है भाव रसों की उत्पत्ति करता है, रसों से भावों से रसों की उत्पत्ति देखी गई है, लेकिन फिर भी जो बीज रूप में जो है वो रस ही रहेगा और उसी पर सभी तरह के भाव जो हैं वो व्यवस्थित रहेंगे, आश्रित रहेंगे। ठीक है, चलिए तो अब जो है रसों की उत्पत्ति के बारे में यहाँ पर बता रहे हैं कि मूल में जो है चार ही रस हैं और उनसे फिर अलग अलग रसों की उत्पत्ति होती है और इस तरह से रस आठ रस जो है वो आठ बनते हैं। अब वो चार मूल रस कौन कौन से हैं, ठीक है, तो कह रहे हैं कि तदेशम, तदेशाम, यहाँ पे एशाम है, ठीक है, तदेशाम रसानाम उत्पत्ति। अब जो है मैं उन रसों की जो है उत्पत्ति, वर्ण, दैवता, निदर्शनानि अन्य भी व्याख्यास्यामः। है। तो उन रसों की उत्पत्ति क्या है, उनके वर्ण कौन कौन से, उनके देवता कौन कौन से हैं, तो इन सब चीज़ों के बारे में अब जो है भरतमुनि कह रहे हैं, अब मैं बताऊंगा आपको। ठीक है, तो अब कहते हैं कि तेषाम उत्पत्ति हेतवश्चत्वारो रसाः, उन सभी रसों की उत्पत्ति के मतलब आठ रस जो हैं, लेकिन उनकी उत्पत्ति के जो हेतु हैं वो चार ही रस हैं। वो इस प्रकार हैं कि श्रृंगारः रौद्रौ वीरो विभत्स इति, मतलब चार रस मूल रस हैं, श्रृंगार, रौद्र, वीर और विभत्स, और इन्हीं से जो है बाकी चार रसों की उत्पत्ति होती है और इस तरह से बनते हैं आठ रस। इनमें से जो है श्रृंगार, श्रृंगाराधि भवेधास्यो, श्रृंगार रस से जो है हास्य रस की उत्पत्ति होती है। रौद्राच्च करुणो रस है, रौद्र से करुण रस की उत्पत्ति होती है। वीराच्चैवाद्भुतोत्पत्तिर, वीर रस से जो है अद्भुत रस की उत्पत्ति होती है और विभत्स रस से भयानक रस की उत्पत्ति होती है। तो मूल में चार ही रस हैं, श्रृंगार, रौद्र, वीर और विभत्स, और इनसे हास्य, करुण और अद्भुत और भयानक रस की उत्पत्ति जो होती है। तो इसी बात को आप कह रहे हैं कि श्रृंगारानुकृतिर्यातु सहास्यस्तु प्रकीर्तितः, कि श्रृंगार रस की अनुकृति जो है, श्रृंगार रस का अनुकरण करने वाला जो रस है वो है हास्य। मतलब जैसे श्रृंगार अगर प्रथम रस है तो श्रृंगार रस से युक्त अनुकरणभूत जो दूसरा रस होगा वह हास्य होगा। मतलब अगर रसों का क्रम यदि हम लगाएंगे तो सबसे पहले श्रृंगार रस आएगा और दूसरे नंबर पर जो है वो हास्य रस आएगा। ठीक है, उसी प्रकार रौद्रस्यैव च यत्कर्म, रौद्र रस का जो कार्य है अर्थात वध आदि रूप जो फल है वह क्या है, सज्ञेयः करुणो रस है, वह जो है वो करुण रस है। ठीक है, तो तीसरे नंबर का हो गया रस रौद्र और चौथे नंबर का हो गया करुण। ठीक है, जो है संबंध किस किस में है, श्रृंगार का हास्य से संबंध है, रौद्र का करुण से संबंध है। वीरस्यापि च यत्कर्म सोद्भुतः परिकीर्तितः है, और वीर रस का जो कर्म होगा, ठीक है, वीर रस का जो सम्यक कर्म होगा उससे अव्यवहित जो फल मिलेगा वह जो फल होगा वह अद्भुत रस होगा, सोद्भुतः परिकीर्तितः। और विभत्स दर्शनम यच्च, विभत्स रस का जो जब दर्शन होगा तो उससे तुरंत अव्यवहित जो फल मिलेगा वह भयानक के रूप में होगा। विभत्स दर्शनम यच्च ज्ञेयः सतु भयानक है। ठीक है, तो इस तरह से जो मूल रसों से किस तरह से उत्पत्ति होती है अन्य चार रसों की, वो बताया गया।